Welcome to Bal Govindam. बच्चों, आज हम पाठ पाँच पढ़ेंगे, जिसका नाम है आलू का चमत्कार। भोलू और गोलू दो आलू थे, गोल मटोल, सुनहरे और सुंदर। वे रसोई घर में पड़े पड़े ऊब गए थे। कुछ दिन पहले वे सब्जी मंडी में बहुत सारे आलूओं के साथ रहते थे। वहाँ इधर उधर लुढ़कने में बड़ा मज़ा आता था। एक दिन सब्जी वाला भोलू और गोलू को मंडी से खरीदकर बाजार में ले आया। उसने भी उन्हें आलूओं के ढेर पर सबसे ऊपर सजाया था। वे पूरे बाजार की रौनक देखते थे और खुश रहते थे। उन्हें एक महिला बाजार से खरीदकर घर ले आई और रसोई घर में रख दिया। अब यहाँ इस रसोई घर में तो छोटी सी टोकरी में दब पिचकर बैठना पड़ता है। ऊपर से भिंडी और मिर्ची की नोकें उन्हें जब तब चुभती रहती थी। भोलू और गोलू को दुख इस बात का भी था कि टमाटर भी गोल मटोल है, पर उसकी फिक्र सबको रहती है कि वह कहीं दब न जाए, कहीं पिचक न जाए। पर भोलू और गोलू की किसी को कोई परवाह ही नहीं। घर की मालकिन भी इन पर ध्यान न देती। एक दिन लौकी की ठोकर से गोलू टोकरी से बाहर लुढ़क गया। वह फ्रिज के नीचे घुस गया। उसे टोकरी जरा भी पसंद न थी, पर यहाँ तो बड़ा अंधेरा था। गर्मी के कारण उसके शरीर पर अजीब से फोड़े हो गए। अब ना तो वह गोल लगता था, ना ही सुंदर। मालकिन ने उसे देखा और फेंक दिया। घर में काम करने वाली बाई गोलू को ले गई। गोलू के टुकड़े किए और हर फोड़े वाले भाग को मिट्टी में बो दिया। कुछ ही दिनों में आलू के पौधे निकल आए। कुछ हफ्ते बाद ज़मीन खोदने पर ढेर सारे गोल गोल सुनहरे आलू निकल आए। असल में गोलू के शरीर पर वे फोड़े न थे, वे अंकुर थे। हर अंकुर से एक पौधा निकला और हर पौधे से ढेर सारे आलू। सब इसे गोलू का चमत्कार मान रहे थे। तो ये तो हो गया आलू का चमत्कार पाठ। क्या सीखा? सभी सब्जियां हमारे लिए समान रूप से महत्वपूर्ण है, इसलिए सभी सब्जियों को खाना चाहिए। अब बच्चों, इस पाठ के पीछे जो प्रश्न उत्तर है, श्रुतलेख और शब्दार्थ, ये आपको अपनी अभ्यास पुस्तिका में करने हैं।